नमस्कार मैं रगुनात प्रशाद आज चर्चा कर रहा हूं बिहार के सराबंदी कानून की दो दिनों पुर्व बिहार के सारंजिले में एक दुखत घटना घटी है जहरीली सराब से लगबक चालिश वेक्तियों की मृतु हुई है इसके बाद भारती जन्तापार्टी के नेतागन मानिय मुखमंत्री बिहार का इस्तिफा मांग रही है बिहार विधान मंडल में उनके द्वारा विरूध प्रकट किया जा रहा है इसके साथ ही आरजडी के एक विधाय मानिय स्री सुधाकर सिंग जी जो लगातार विख्यात हैं मानिय मुखमंत्री बिहार के प्रती पुर्वाग ग्रह से ग्रसित होकर आरूप लगाने के उन्होंने भी इस पर प्रस्नुठाया है स्री आर्चीपी सिंग पुर्व राष्ट्रिय ध्यक्ष जेडी यू ने भी इस पर प्रस्नुठाया है साथ ही कांग्रेस पार्टी के विधायक दलके नेता स्री अजीत सर्माजी ने भी मैं यहां पर यह कहना चाहूंगा कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने तो एक बार कहा था कि जैदि उन्हें एक दिन के लिए तेश का सासक बना दिया जाए तो पहला कानून पास करेंगे कि सराप की विक्री पर वो रोक लगा देंगे बिहार में जननायक करपुरी ठाकूर जी ने उनी सो सत्तर में सराबंदी लागो की थी गुजरात में आज भी सराबंदी लागो अभी एक देर मैना पूर मोर्वी पूल हादसा हुआ मैं बिहार भाजपा के नेताओं से स्री आर्शी पी सिंग से स्री प्रसांत की सोर जी से स्री सुधाकर सिंग जी से यह रोध पुरवक कहना चाहूंगा कि क्या आप लोगों के द्वारा कभी भी गुजरात में जो 50-60 वेक्तियों के मृत्यूई जरीली सराब पीने से इस पर आप लोगों ने कभी कोई प्रस नुठाया था क्या वहां के मान्य मुखमंत्री जी का इस तिफा आप लोगों ने मांगा था नहीं न तो फिर क्यों उस गलत चीज का आप सपोर्ट कर रहे हैं जो लोग जहरीली सराब पीए पहले तो उनको पकड़ना चाहिए न जिनोंने जहरीली सराब बनाने का धंदा गिया बिहार के सराबंदी कानून में संसोधन के लिए प्रयास करना चाहिए आप सभी लोगों को भरती जंता पाटी को बिहार में 2016 में जब मान्य मुखमंत्री जी ने सराबंदी कानून लागू किया था बिहार के सभी दलों की समती थी और सभी दलों के लोग हिवत्या पर हाथ रखकर सो 2016 में जो सराबंदी हुई अविहार में उसमें क्या-क्या परिवर्थन हुआ। सारे लोग देखते थे कि गरीब गुर्बा लोग जो ठेला चलाने वाले रिक्षा चलाने वाले आटो चलाने वाले ड्राइजर का काम करने वाले सब्जी ठेला वगरह पर भेचने वाले पर जाते थे बहुत लोगों की मिर्दू हो जाती थी इसमें कितना बड़ा परिवरतन हुआ है विहार में आज कहीं भी सरक पर कोई पी कर लोग उलटता हुआ नहीं दिखाई परता पी कर असली गाना गाता और बने परिवारों के जो सोदे हैं जो बारात वगरे में जाते थे तो उसे डीजे के ठाप पर वो जिस ढंग से नाच करते थे नागिन डांस कि चार चार घंटा 5 पांच घंटा बिहार की सभी सरकें बाधित हुआ करती थी सादी के महीनों में इसमें किया परिवरतन नहीं जाया और क्या परियटकों की संख्या घट गई है विहार में ये सब तर्ग उन लोगों का है जो मालनी ये मुक्ष मंत्री जी के इस महत्वपुर्ण कानून का बिरोध करना चाहते हैं क्या भारतिय जनता पाटी के लोग विधान मंडल में ये कह सकते हैं कि हां सराब बिकनी चाहिए अगर ये स्टेंड अगर आपका है तो मुझे लगता है कि ये गरीब जनता की भावनाओं का अनाधर है ये तरह से और मैं रोध करूंगा बिहार के सभी राजितिक दलों से कि इसमें स्टेंड यह लिया जाना चाहिए कि माननी ये मुक्ष मंत्री जी बिहार का जो जिससे गरीबों को कोई दिक्कत हो रही है उसके संसोधन के लिए परियाश किया जाना चाहिए पुलिस पदादीकारियों पर असपस्ट सक्ती बरती जानी चाहिए भीहार सरकार के द्वारा कि जो गरीब लोग हैं उनको तंग ना किया जाए उन्हें परिशान नहीं किया जाए उनसे जो बड़े लोग सराब पहुंचवाने का काम करते हैं घरों में पहले उन बड़े लोगों को पकरा जाए जो इस गलत धंधा को बरहाने का प्रियाश कर रहे हैं इस अच्छे काम में सयोग करना चाहिए आरजे जी के सिर्शन नेत्रत उसे मैं रोध करना उनको अपनी बात को वापस लेना चाहिए, चोकि महात्मा गान दी के विचारों पर चलने वाली कांग्रेस पार्टी के नेता को इस तरह का ब्यान नहीं देना चाहिए। लेकिन सराब विक्री वापस नहीं होनी चाहिए, बिहार में इस बात का समर्थन किया जाना चाहिए। माने नहीं मुकमंतरी जी को इस मामले में स्टैंट क्लियर रखना चाहिए कि सराबंदी बिहार में लागू है और आगे भी लागू रहेगी जिससे गरीब जनता को सबसे ज़्यादा है, समाज को फाइदा है, महिलाओं का सम्मान बना है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो निश्ची तोर पर लाइक करें, शेयर करें, अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब करें, बेला इकन को वस्ट टच करें, ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का टुपकेशन आपको तुद् मिल जाए, आप सभी लोगों के लिए सुबका मनाए, धन्यवाद जाएं